एपनिया सिंड्रोम उसको बोलते हैं जो मरीज को रात में खराटा लेते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ भी जांच होता है तो उसके लिए रात में आपको सुलाना पड़ता है रात भर उसको बोलते हैं स्लीप स्टडी पोलीसोमोग्राफी उसको बोलते हैं।
हाँ।
उसके बाद सुबह रिपोर्ट आता है उसके बाद डिसाइड होता है कि यह दवा से ठीक होगा या मेडिकल ट्रीटमेंट है या सर्जिकल ट्रीटमेंट है। उसके बाद उसके बाद डिसाइड किया जाता है एक मशीन आता है उसको सीपेप बोलते हैं।
हाँ।
मरीज को बोला जाता है जांच होने के बाद कि आप सीपेप लगाइएगा तो स्नोरिंग वो कम हो जाता है सर।
बिल्कुल।
जी।
सिवान के जाने माने छाती, सांस एवं दमा एलर्जी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आजाद आलम से हमारी बातचीत हो रही है और डॉक्टर साहब सांसों से संबंधित होने वाली बीमारियों के बारे में विस्तार से प्रकाश डाल रहे हैं। तो आइए हम बात करेंगे डॉक्टर साहब से उस विषय पर, जैसे कि इन्होंने कहा। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे विषय पर जिसका सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है रेस्पिरेटरी, सांस से संबंधित। और यह कहा जाता है कि जब तक सांस तब तक आस, यानी कि हम अपने जीवन को तभी खुशहाल बना सकते हैं जब हमारा सांस सही हो। और हमारे साथ इन्हीं सब विषयों पर बात करेंगे। छाती रोग, सांस रोग, दमा, एलर्जी, फेफड़ों में कैंसर एवं टीबी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आजाद आलम, जो कि बड़े प्रतिष्ठित अस्पतालों में डॉक्टर साहब ने मेडिकल प्रैक्टिस किया है। और सिवान की बात करें तो मैं बताना चाहूंगा कि कोविड 19 ग्लोबल पेंडेमिक का समय वह कौन भूल सकता है, जिस समय चारों तरफ काफी भयावह स्थिति थी। उस समय डॉक्टर साहब ने अपना जान जोखिम में डाल करके बहुत सारे ऐसे मरीजों को नया जिंदगी देने का काम किया जो कि चर्चा का केंद्र बने हुए थे। डॉक्टर आजाद आलम, तो सर बहुत बहुत स्वागत है आपका विशेष कार्यक्रम में। आज हम बात करेंगे सांस से संबंधित समस्याओं पर। तो आप यहां सिवान के इकलौते विशेषज्ञ चिकित्सक हैं। आज मौसम में सर तेजी से उतराव चढ़ाव हो रहा है, कभी बारिश हो रही है, कभी तेज धूप हो रहा है, कभी कुहासा आ रहा है और इसमें एलर्जी की समस्या सामने आती है, सांस लेने में तकलीफ होने लगता है। इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं sir?
Thank you sir for asking question.
धन्यवाद।
मैं doctor Azad Alam TB and chest physician Chakiya road Siwan. आपने साथ संबंधी बात किया तो मैं इसी का स्पेशलिस्ट हूँ, टीबी एंड चेस्ट स्पेशलिस्ट।
तो सांस जो होता है फूलने का बहुत सा कारण होते हैं। जो रिस्पिरेटरी का सवाल है उसमें आपको अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आते हैं और lower lower respiratory tract infection आते हैं। अपर रिस्पिरेटरी में आपको टॉन्सिलाइटिस होता है ब्रोंकाइटिस हो, हो जाता है आपको और ब्रोंक्योलाइटिस होता है साइनोसाइटिस आता है और लोअर रिस्पिरेटरी में आपको निमोनिया इस तरह के आते हैं तो।
बिल्कुल।
तो इसमें आपको इस सीओपीडी में सीओपीडी होता है और एक अस्थमा होता है। सीओपीडी का जो मोस्टली कारण होते हैं वह देखा गया है कि उसमें सिगरेट पीने से होते हैं या और आपको धुआं आवाज से हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अस्थमा में जो होते हैं वो जेनेटिक चलते हैं और इसमें दोनों का अलग जो ट्रीटमेंट मॉडलिटी है वो दोनों का अलग होता है।
जी जी।
सीओपीडी का इलाज अलग होते हैं और दमा का इलाज अलग होते हैं।
बिल्कुल।
रह गया एलर्जी के बाद तो एलर्जी जो डिफरेंट पर्सन होते हैं उसमें तरह तरह के एलर्जी कारण होते हैं।
हाँ।
किसी से धुआं से हो जाता है किसी से अगरबत्ती से हो जाता है किसी से कोयल से हो सकता है।
हाँ।
अलग अलग डिफरेंट जो ह्यूमन बीइंग होते हैं उनका अलग से बनावट होता है तो उसको उनको डिपेंड करता है कि किस हिसाब को पार्टिकुलर एलर्जी होते हैं।
बिल्कुल।
जी सर।
डॉक्टर साहब, आजकल देखा जा रहा है कि बहुत सारे युवा हैं जो कि नशे का शिकार हो गए हैं और सिगरेट बीड़ी वगैरह का इस्तेमाल ज्यादा कर रहे हैं। तो अभी आप चर्चा कर रहे थे कि मतलब नशा भी इसका एक बहुत बड़ा कारण है, तो सिगरेट पीने से क्या-क्या लंग्स को तकलीफ हो सकती है, सांस में क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकता है?
सबसे मोस्ट कॉमन होते हैं सिगरेट पीने से लंग कैंसर। उसके बाद सेकेंड लीडिंग कॉज होते हैं आपको सीओपीडी जिसको फेफड़ा की बीमारी उसको बोलते हैं। दो क्रोनिक स्मोकर होते हैं 10 साल तो 20 साल अगर सिगरेट पीते हैं तो उनको आपको लंग कैंसर का 50 से 55 परसेंट चांस रहता है होने का। उसके बाद आपको सीओपीडी आता है, इसमें फेफड़े में सुकड़ापन आ जाता है। तो दो मेन कारण होते हैं आपको सिगरेट पीने से।
जी।
जी।
सर, आजकल यह जो है कॉमन हो गया है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जैसे रात में सोने के समय नाक में कोई मतलब ड्रॉप है जो डालते हैं जिससे कि नाक का जो मतलब पैसेज है, रास्ता है, वो थोड़ा क्लियर हो जाए, जिसमें साइनोसाइटिस वगैरह का मामला आता है, क्योंकि ये भी सांस से जुड़ा हुआ है, तो क्या इसका भी समाधान यहाँ संभव है?
जी जी इसमें जो नाइट में एक और सवाल पूछ देता है आपको, एक खराटा लेते हैं, हाँ स्नोरिंग उसको बोलते हैं, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम उसको बोलते हैं, जो मरीज को रात में खराटा लेते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ भी जांच होता है।
हाँ जी, स्नोरिंग। हाँ
तो उसके लिए रात में आपको सुलाना पड़ता है रात भर, उसको बोलते हैं स्लीप स्टडी, पॉलीसोमोग्राफी उसको बोलते हैं। उसके बाद सुबह रिपोर्ट आता है, उसके बाद डिसाइड होता है कि यह दवा से ठीक होगा या मेडिकल ट्रीटमेंट है या सर्जिकल ट्रीटमेंट है। उसके बाद उसके बाद डिसाइड किया जाता है, एक मशीन आता है उसको सीपेप बोलते हैं। हाँ। मरीज को बोला जाता है जांच होने के बाद कि आप सीपेप लगाइएगा तो स्नोरिंग वो कम हो जाता है सर।
बिल्कुल।
जी।
सिवान के जाने माने छाती, सांस एवं दमा एलर्जी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आजाद आलम से हमारी बातचीत हो रही है और डॉक्टर साहब सांसों से संबंधित होने वाली बीमारियों के बारे में विस्तार से प्रकाश डाल रहे हैं। तो आइए हम बात करेंगे डॉक्टर साहब से उस विषय पर, जैसे कि इन्होंने कहा कि रात में सोने के समय देखा जाता है कि बहुत सारे लोग हैं जो खराटा लेते हैं और अगल-बगल में सोने वाले लोगों को भी काफी डिस्टर्ब होता है और यह एक ऐसी बीमारी है जो समय पर अगर इसका इलाज ना कराया जाए तो स्थिति और गंभीर हो जाती है। तो सर, यहाँ पर जो आप मेडिकल डायग्नोसिस करते हैं खराटा का, जो भी लोग हमारे चैनल के माध्यम से डॉक्टर आजाद आलम साहब को देख रहे हैं, तो कितने दिनों तक का इसका ट्रीटमेंट होता है इनिशियल स्टेज पर?
देखिए, पहले तो मरीज को बुलाया जाता है, उसके बाद उनको रात में बोलने की आप जो टेस्ट होता है उसको स्लीप स्टडी बोलते हैं। स्लीप स्टडी करा कर रात का जो रिपोर्ट होता है उनको बताया जाता है। बताने के बाद बोला जाता है कि आपको सीपेप लगाना है।
जी।
तो सीपेप तो आपको तो समझिए कि लाइफ लॉन्ग लगाना पड़ता है, मुश्किल से छः से आठ घंटा आपको सीपेप लगाना है और धीरे धीरे ठीक हो जाता है। अगर अनट्रीटेड है, अगर उसको इलाज नहीं करते हैं तो वह कार्डियोवास्कुलर सिस्टम मतलब आपको एमआई भी हो सकता है, हार्ट अटैक उसको बोलते हैं, स्ट्रोक भी हो जाते हैं, तरह तरह के कॉम्प्लिकेशन होते हैं स्नोरिंग का।
हाँ हाँ बिल्कुल। देखिए, कहा जाता है कि चेस्ट का जो प्रॉब्लम होता है वो, वो कार्डिक प्रॉब्लम में भी तब्दील हो जाता है, इसलिए समय रहते अगर इसमें आप सही चिकित्सक से, विशेषज्ञ छाती के डॉक्टर से, चेस्ट स्पेशलिस्ट साहब मिलते हैं तो इसका समाधान है। और हमारे साथ डॉक्टर साहब जो जुड़े हुए हैं आजाद आलम, इसी के विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर साहब, चलते चलते एक अहम सवाल आपसे कि आजकल खांसी भी बहुत ज्यादा हो रहा है क्योंकि मौसम में परिवर्तन हो रहा है और क्लाइमेट चेंज होने से अस्थमा के मरीज की संख्या बढ़ जाती है और खांसी जब पुराना हो जाता है तो ट्यूबरक्लोसिस में तब्दील हो जाता है, तो इसके लिए कुछ सुझाव आप दें।
देखिए, खांसी वर्ड तो बोलना बहुत डिफिकल्ट रहता है।
हाँ।
एक्यूट होते हैं, क्रोनिक होते हैं, सब एक्यूट होते हैं। समझो कि आपकी एक कफ है, एलर्जिक कफ होता है, उसके बाद होता है क्रोनिक कफ होते हैं। क्रोनिक कफ होता है उस स्पुटम प्रोडक्ट से मतलब बलगम निकल रहे हैं, तो सबसे पहले जिसको भी बलगम निकलता है उसके पहले स्पुटम का जांच कराइए, ए बी निगेटिव है या पॉजिटिव है। अगर निगेटिव है तो कोई बात नहीं, आप अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इंफेक्शन करके ट्रीट करके फाइव या सेवन डेज के बाद आप बुला सकें। उसके बाद एक टेस्ट होता है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, जिसको पीएफटी बोलते हैं, स्पायरोटी बोलते हैं। उसके बाद जांच करने के बाद पता चलता है कि ये दामा तो नहीं है, उसके बाद उनके बाद दवाई का प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है।
हमारे क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या आ रही है जन जागरूकता का अभाव, यानी पब्लिक अवेयरनेस का बहुत बड़ा स्कारसिटी है। और देखा जाता है कि अगर सांस से संबंधित कोई समस्या आती है, फेफड़े से संबंधित कोई परेशानी आती है, छाती का जो समस्या होती है, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग ये समझ नहीं पाते हैं कि इसके विशेषज्ञ डॉक्टर कौन है और जनरल फिजिशियन से भी सलाह लेते हैं। ऐसे फौरी तौर पर राहत के लिए कुछ तो मेडिसिन प्रिस्क्राइब हो जाता है, लेकिन कहा जाता है कि मेडिकल साइंस में विशेषज्ञ चिकित्सक की अहम योग्यता होती है। और आप अगर इस तरह की समस्या से ग्रसित हैं, अगर सांस लेने में कोई परेशानी आ रही है, छाती में किसी प्रकार का कॉम्प्लिकेशन है, दमा, एलर्जी, फेफड़े का कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप इसको बिल्कुल नजरअंदाज न करें, लापरवाही न बरतें। सिवान के Iman TB chest and heart care clinic doctor Azad Alam से अविलंब आप संपर्क करें ताकि आप स्वस्थ और निरोग रहें। डॉक्टर साहब, आपके यहाँ एडमिट का भी फैसिलिटी है क्या?
जी जी सर, जितना भी रिस्पिरेटरी का जो सिस्टम है मेरे पास है, बाईपेप जिसको बोलते हैं, नॉन इन्फ्लेमेटरी उसको बोलते हैं, उसके बाद पीएफटी मशीन रहता है, मॉनिटर है, जो भी रिस्पिरेटरी का एक चाहिए सिवान के हिसाब से वो सब मेरे पास है।
जी। हाँ। जी।
तो ये थे doctor Azad Alam, Iman TB chest and heart care clinic के बहुत ही वरिष्ठ चिकित्सक। डॉक्टर साहब इस क्षेत्र के बहुत ही विद्वान चिकित्सक हैं और बड़े प्रतिष्ठित अस्पतालों में भी इन्होंने सेवा किया है और यहाँ सिवान में जितने दिनों से सेवा कर रहे हैं अभी तक इनका जो अभी कंट्रीब्यूशन रहा है सोसाइटी में बहुत बड़ा योगदान है और लोग इसकी काफी प्रशंसा भी कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।